नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में चौवालीस लाख आवेदन में इकतालीस लाख की स्वीकृति। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में नित नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। सोमवार रात नौ बजे तक चौवालीस लाख तीस हजार बहनों का योजना के लिए निबंधन पूरा हो गया है। साथ ही इकतालीस लाख साठ हजार बहनों का आवेदन सत्यापित भी कर प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान कर दी गई है और यह सब संभव हुआ है मात्र सोलह दिनों में, जो देश में एक रिकॉर्ड है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि हम अभी रुक नहीं रहे हैं, अभी भी लाखों बहनों को सम्मान योजना से जोड़ना बाकी है। साथ ही 21 अगस्त से प्रमंडलवार सभी सत्यापित बहनों के खातों में समान राशि जानी शुरू हो जाएगी। अगले माह से हर महीने के 15 तारीख को समान राशि सभी बहनों के खाते में चली जाएगी। वहीं ज्ञात है कि Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत राज्य की 21 वर्ष से 50 वर्ष तक की बहनों को हर महीने एक हजार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी। Jharkhand में 31 प्रतिशत खेत खाली नहीं हो सकी खेती। राज्य में खरीफ फसलों की खेती का समय लगभग समाप्त हो चुका है, लेकिन राज्य भर में लगभग 31 प्रतिशत खेती खाली है। इन खेतों में खरीफ की फसलें नहीं लगाई जा सकी। कृषि निदेशालय के अनुसार राज्य भर में इस साल अट्ठाईस लाख सत्ताईस हजार चार सौ साठ हेक्टेयर में खरीफ की खेती का लक्ष्य निर्धारित था। इसके विरुद्ध अब तक उन्नीस पॉइंट पाँच एक लाख हेक्टेयर में खरीफ फसलें लगाई जा चुकी है, यानी आठ लाख छिहत्तर हजार चार सौ साठ हेक्टेयर खेत अभी भी खाली है। निदेशालय के अनुसार खरीफ की फसलों में भी सर्वाधिक तेरह पॉइंट एक छः लाख हेक्टेयर में धान, तीन पॉइंट तीन जीरो लाख हेक्टेयर में दलहन, दो पॉइंट चार छः लाख हेक्टेयर में मक्का और उनतीस पॉइंट छः पाँच हजार हेक्टेयर में मोटा अनाज और अट्ठाईस पॉइंट छः सात हजार हेक्टेयर में तेलहन की खेती हुई है। Jharkhand में आज और कल भारी बारिश का अलर्ट। रांची में मंगलवार को सामान्य बारिश होगी, लेकिन सुबह उत्तरी भाग के पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, देवघर, धनबाद, दुमका सहित अन्य इलाकों में भारी बारिश होगी, साथ ही वज्रपात भी होगा। इसको लेकर भारतीय मौसम विज्ञान केंद्र के द्वारा येलो अलर्ट जारी किया गया है। जबकि दूसरे दिन 21 अगस्त को उत्तर पश्चिमी झारखंड के पलामू और गढ़वा में भारी बारिश होगी। इसके लिए मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। राज्य के उत्तर भाग के अलावा मध्य भाग, रांची के अलावा बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़ में भी भारी बारिश होगी। राज्य के अन्य हिस्सों में मौसम की चेतावनी 23 अगस्त तक है। इस अवधि में कई हिस्सों में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है।
अग्निवीर वायु भर्ती के लिए पंजीकरण 29 अगस्त तक। भारतीय वायुसेना ने अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीर वायु स्पोर्ट कोटा के लिए अविवाहित भारतीय पुरुष उम्मीदवारों की भर्ती अधिसूचना जारी की है। इसके तहत अग्निवीर वायु के लिए इच्छुक उम्मीदवार 20 से 29 अगस्त तक आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन पंजीकरण कर सकते हैं। इस भर्ती में 2 जनवरी 2004 से 2 जुलाई 2007 के बीच जन्मे अविवाहित पुरुष उम्मीदवार भाग ले सकेंगे। इसके अलावा बारहवीं कक्षा या इसके समकक्ष परीक्षा विज्ञान संकाय में गणित, भौतिकी और अंग्रेजी विषय के साथ कला और वाणिज्य संकाय में किसी भी विषय के साथ पचास फीसदी अंकों के साथ और अंग्रेजी विषय में पचास फीसदी अंक होना अनिवार्य है। तीन वर्षीय इंजीनियरिंग डिप्लोमा धारक या दो वर्षीय वोकेशनल कोर्स पास उम्मीदवार आवेदन के लिए पात्र होंगे। रांची में राष्ट्रीय स्कूली खेल 25 नवंबर से। रांची एक बार फिर देश भर के खिलाड़ियों से गुलजार होगा। राष्ट्रीय स्कूली खेलों की चार प्रतियोगिताएं रांची में होगी। ये प्रतियोगिताएं 25 नवंबर से शुरू होकर 13 दिसंबर तक चलेगी। प्रतियोगिताओं के आयोजन की तिथि में बदलाव करते हुए आयोजक स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने school games federation of India को पत्र भेजा है। पूर्व में ये प्रतियोगिताएं अक्टूबर माह से प्रस्तावित थी, लेकिन कई राज्यों के आग्रह के बाद शिक्षा विभाग ने आयोजन की तिथि में बदलाव करते हुए एसजीएफआई को पत्र लिखा है। एसजीएफआई के चार खेलों की मेजबानी रांची को दी गई है। इसमें एथलेटिक्स अंडर चौदह और अंडर उन्नीस वर्ग, साइकिलिंग अंडर चौदह, सत्रह व उन्नीस वर्ग और टेनिस अंडर उन्नीस वर्ग और हॉकी अंडर उन्नीस वर्ग शामिल है। गिरिडीह में 10 लाख के इनामी नक्सली का सरेंडर। गिरिडीह पुलिस के नक्सल विरोधी अभियान व सरकार की आत्मसमर्पण नीति के तहत बड़ी सफलता हाथ लगी है। पारसनाथ क्षेत्र के 10 लाख के इनामी नक्सली रामदयाल महतो उर्फ बचन दा ने पुलिस अफसरों के समक्ष रविवार रात आत्मसमर्पण कर दिया है। हालांकि पुलिस ने अब तक पुष्टि नहीं की है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि भाकपा माओवादी संगठन के थिंक टैंक माने व पारसनाथ क्षेत्र में अपनी गहरी पैठ रखने वाले 10 लाख के इनामी कुख्यात नक्सली रामदयाल महतो उर्फ बचन दा ने आत्मसमर्पण कर दिया है। वह मधुबन के पिपराडीह गांव का है। बचन दा कई नक्सल केस में नामजद आरोपित है। उसने तीन दशक तक माओवादी संगठन के लिए काम करने के बाद संगठन को अलविदा कह दिया है। मंकी पॉक्स से देश भर में अलर्ट जारी। मंकी पॉक्स से पूरी दुनिया सहमी सी है। पाँच साल के भीतर यह दूसरा मौत है जब किसी महामारी की वजह से दुनिया भर में चिंता जताई जा रही है। बता दें, साउथ अफ्रीका से शुरू होकर यह बीमारी जैसे जैसे दुनिया भर के दूसरे देशों में फैल रहा है, सरकारों के माथे पर बल पड़ता जा रहा है। रविवार को पाकिस्तान में मंकी पॉक्स का एक मरीज मिलने के बाद भारत में सतर्कता बढ़ा दी गई है। एयरपोर्ट समेत तमाम वैसे जगहों को अलर्ट कर दिया गया है जहां से लोग विदेश आना जाना करते हैं।
विदेश से आने वाले लोगों पर नजर रखी जाने लगी है। मंकी पॉक्स को लेकर भारत सरकार की स्वास्थ्य मंत्रालय ने सोमवार को राज्यों की सरकारों के साथ बैठक भी की है। इसके साथ ही एयरपोर्ट और अस्पतालों को अलर्ट कर दिया गया है। मंकी पॉक्स संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से यह वायरस फैल रहा है। संक्रमित व्यक्ति द्वारा इस्तेमाल में लाए गए तौलिया, बिस्तर, रुमाल आदि के इस्तेमाल से भी यह संक्रमण फैलता है। cm Hemant Soren की बहनों ने बांधा रक्षा सूत्र। Jharkhand के cm Hemant Soren ने सोमवार को रांची के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास में रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया। भाई बहन के अटूट प्यार, स्नेह और विश्वास का पर्व रक्षाबंधन के मौके पर बड़ी बहन अंजनी सोरेन समेत अन्य बहनों ने Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren और पूर्व मंत्री बसंत सोरेन की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधा है और उनके उत्तम स्वास्थ्य की कामना की। रक्षाबंधन पर मुख्यमंत्री Hemant Soren की चचेरी बहन आशा सोरेन, संचला हेम्ब्रम एवं रेखा सोरेन ने मुख्यमंत्री की कलाई पर राखी बांधकर उनके स्वास्थ्य एवं दीर्घायु जीवन की मंगल कामनाएं की है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने अपनी सभी बहनों को सहृदय स्नेह, आशीर्वाद एवं शुभकामनाएं दी। मौके पर सभी बहनों ने पूर्व मंत्री बसंत सोरेन की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधा और उनकी भी लंबी उम्र की कामना की है। बन्ना गुप्ता ने चंपई सोरेन को बताया विभीषण। राज्य सरकार के मंत्री बन्ना गुप्ता की माने तो पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन अपने कार्यकाल के दौरान भाजपा के साथ साठ गांठ में जुटे थे। अभी भी वे हेमंत सरकार को अस्थिर करने की साजिश रच रहे थे। जब Hemant Soren को जेल से रिहा किया जा रहा था तो वे कैबिनेट की बैठक में निर्णय लेने में व्यस्त थे। उक्त बैठक में मौजूद मंत्रियों ने उनका विरोध किया। उन्होंने कहा है कि चंपई अपने कार्यकाल में दूसरे विभागों के निर्णय भी स्वयं लेते थे। Jharkhand का इतिहास जब भी लिखा जाएगा, चंपई सोरेन का नाम विभीषण के रूप में दर्ज होगा। जिस पार्टी और माटी ने उनको सब कुछ दिया, उसको ठुकरा कर और अपने आत्मसम्मान को गिरवी रखकर वे सरकार को तोड़ने का कार्य कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि समय रहते जब चीज़ें सामने आ गई तो वे इंटरनेट मीडिया पर पोस्ट कर रहे हैं। हकीकत है कि वे अपनी करनी पर पछतावा कर मुंह छुपा रहे हैं। बाबा की स्पर्श पूजा शुरू। देवघर रक्षाबंधन के साथ पूर्णिमा तिथि के अवसर पर मास व्यापी श्रावणी मेला का सोमवार को विधिवत समापन हो गया है। दोपहर के समय अर्घा को हटा लिया गया। इसके बाद पहले की तरह बाबा बैद्यनाथ की स्पर्श पूजा प्रारंभ कर दी गई है। बाबा की स्पर्श पूजा करने के लिए भक्तों के प्रवाह में तेजी देखी गई है। दोपहर करीब सवा एक बजे बाबा मंदिर पर शासक सह डीसी विशाल सागर पत्नी और बेटे के साथ बाबा मंदिर पहुंचे। उनके साथ बाबा मंदिर प्रभारी सहित जिले के वरीय पदाधिकारी भी मौजूद थे। धन्यवाद।